वीविडियो में देखेंगे इनर्ट देवायर कोम्पлекस यह टार्म् जो आता है वो कानेटिक स्टेबिलिटी सर ठीक है यह एसा complex है जो क्या होगा साझ होगा इनर्ट बडूर्ब को समझ लेते हैं हैं यह तो किस्टेबिलीटी से आता है मतलब एकोट मोता हो ठीक है यहां परeleri यहां पर टीक है कि यहां पर क्या होता है को से कंपलेस कराएंगी जो तो अक्रीय होंगे यह जो ज़्यादा टाइम लगाते हैं तो यह दिखा लिगन्ड एक्स्षेंज करने में बहुत ज्यादा समय लेते हैं यह फिर एक्सेंज ही नहीं करतें तो यह क्या कहलाएंगे इनकी टो जो एक्तिवेसे नर्जी होती है काफी हाइँ होती है तो इसको को साथ फारवड होने मेंं काफे टाइम लग जाता है क्या होगा एक मिनट से जादा होगा धिया है मतलब रियक्षन तär होगा कैसी तो 魔力 से जा BOB होगा और ऐसे complex को हम क्या कहेंगे kinetically stable complex कहेंगे ठीक है यहां पर है ठीक है अब लेवाइल complex कौन होगा जिसके activation energy क्या होगी कम होगी जिसके energy क्या होगी कम होगी तो आशानी से एक्टिवेशन energy प्राप्त कर लेगा बदल जाएगा मतलब लिगेंड एक्षेंज यहां पर क्या होगा फास्टर होगा लिगेंड एक्षेंज क्या होगा फास्टर होगा और टी हाफ टाइम यहां पर क्या होगा वन मिनट से कम होगा मतलब सेकेंड़ों में हो complex कहेंगे क्योंकि यह unstable होंगे और reaction देंगे ठीक है अब हम देख लेते हैं इसका example कौन सा हो सकता है देखिए हाँ पर यह जो है जाइमीन कुलोराइड कोबाल्ट ठीक है एक्जाइमीन कोबाल्ट का complex है इसका हम वाटर के द्वारा क्या कराते हैं हैं किसमें एसी टीक है एसी तभी होता है रेक्षिन होता है हमोडायनेमिकली क्या होगा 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 लेकिन बहुत टाइम लगाता है क्या कर आता है बहुत टाइम लगाता है मतलब हबतों भार में यह reaction complete नहीं होगा ठीक है बहुत टाइम लगाएगा मतलब आप क्या कर सकते हो इसको acid में store करके रख सकते हो acid solution में इसको store करके रख सकते हो क्योंकि यह reaction काफी slow होता है बहुत टाइम लगाता हो अब इसका current क्या है क्योंकि इसकी एक्टिवेशन नजी काफी हाई होती है इसके अनरजी काफी हाई होती है तो मैं हम लगा हें ठ performers प्रिप्लस अंद्ध क्या बनाता है यह श्यव्पः इसको कि यहां अब लेहीं आख़ें ही है बलाइल जाता है क्या है यहां पे चल्वास हो जाता है मतलब एक सप्पॉस Cand heel यहां पर कोई मिल जादू नहीं है तो यहां क्या हो रहा है क्यों ऐसा हो रहा है जैसे हमने यहां देखा जरी है और एक मिन द्सक्राइब रहा है तो हम इसको क्या खाएंगे लेवाइल रियक्शन कहेंगे लेवाइल कॉंप्लेक्स कहेंगे ठीक है मैं इसको बठा दूंपर वाले कूँ अब देखते हैं कि कौन-कौन से फैक्टर है जो काइनटिक इस्टेबिलिटी को अफेक्स करते हैं पहला है चार्ज ऑप प्लस चार्ज और फॉस्पोरस में क्या है प्लस चार्ज एक चीज आपने पढ़ा हुआ है जितना चार्ज जो है बढ़ते जाता है उतना उसका साइज क्या होते जाता है चोटा होते जाता है क्यों क्यों कि प्रोटोन के संख्या तो क्या है जितनी होगी उतनी ही है यहां पर प्रोटोन और इलेक्ट्रोन के बीच में अट्रेक्शन बढ़ते जाता है साइज छोटा होते जाता है साइज छोटा होगा देखो इसको भी हम ले ले लेते हैं साइज हुआ को साइज फ्यांच accelerating साइज का सथ्थ इसका साइज च्छोटा होगा वह लिग KIर आठ कह cotton कि इत्म बनाएगा इस्त्र beyond बना इगा अि जिसका साइब छोटा होगा हो क्या करेगा लिगेंड के साथ में स्ट्रॉंग बनाएगा जिसका साइब बड़ा होगा हो क्या करेगा डिस्टेंस बढ़ गया न जी लिगेंड के साथ में वीकर बॉंड बनाएगा ति भीकर बॉन्ड जो इनार्थ होगा जो विकर बॉन्ड वाला होगा लेवाइन होगा इतना समझ में आ गया दोनों ही कबर हो गया चार्ज वान मटल आयन चाहत दोंड़े प्लस है प्लस है फाइप प्लस है तो वो क्या करेगा स्ट्रॉंग अट्रैक्शन रखेगा किसके सा साथ में यहीं करें होगा क्या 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 होगा इस्ट्रοइब इंच्छेंज कर सकता है नीचे जाने फर बड़ता है शाइज बड़ता है मीद nessa होगा प्रक्ष उससे बड़ा क्या होगा साइज अगर देखते हैं बड़ा वाला में क्या बंता है pasta मौं यह क्या होगा लेवाइल होगा और जो छोटा वाला शाइज होगा इनर्थ होगा ठ corazón यह दो फेक्टर हो गए अब और यह है चार्ज साइज रेसियो थार्ड जो है वो क्या है चार्ज और साइज का रेसियो यह क्या होता है भाई हमारे पास साइज कितना छोटा है कम है मानके चलो हमारे पास चार्ज कितना है पांच और साइज कितना है एक वैल्यू क्या आएग कम एगा ठीगर वबयाए तो क्या होगा वीकर बानेगा ठीक है तो चार्ज अपंड देख लो तो चार्ज अपॉंड साइज रेसियो जितना ज्यादा होगा उतना ही क्या बनेगा चार्ज बढ़ रहा है साइज क्या हो रहा है बढ़ रहा है मतलब इसको तो लिवाईल हो नहीं हम पड़ चुके यहां पर क्या होगा बनेगा मतलब यह क्या होगा लेवाइल होगा मतलब चार्ज साइज रेशियो की बात करें तब यह होगी आपका थार्ड पॉइंट थार्ड फेक्टर जो इसको अफेक्ट करता है ठीक है एक चीज और है जियोमेट्री फॉर्थ जियोमेट्री यहां बता मुझे टेट्राहेडरल में लीगन कितना कितना होता है आपको मालूम होगा टेट ही छाहेडरल या फिर क्या होगा स्क्वैर पिले भाई करेगा वहीं हम-टांडरल की बात करें इसमें क्या होगा इस तरह से जुड़े रहते हैं लिगन लिखना मुझे च्छे नहीं लिखना है कि यहां पर बहुत सारे लिगन लिखने हुए है। कि यहांपर क्या होगा बाहरी लीगेंड का अटेक मुश्किल होगा मतलब ही जन्रली क्या होंगे होंगे ठीक एक है कि यहां पर लिखा नहीं है कि कोई दिक्कत नहीं है अगर मान के चलो में अईसा किलें बना देंगा गालु यहां पे दो जग से टो जोड़ें , ठीक है कि इसको सबस्केस तरह से कि क्या हो था जॉड़ा रहता है यह कीला बना लेता है मकडी अगर लेंभ आदर अलग नहीं हुक अलग नहीं हुआ वो यूड़ा हुआ है तो इस तरह की स्टेबलीटी क्या होती जादा होती ओं立 Mitt होते हैं इस तरह क्या होते हैं आगा क्यां डो हो रहा है स्क्वेट्र और जो ट्रट्र हड़ल हो रहा है इनर्टी हो रहा है तो उसकी बात नहीं करते हैं हम बात कर लेते हैं अप्राइड्र के ठीक है तो टाइप का है एक तो बैलेंस बॉंड ती के अनुसार की अनुसार है यहां पे दो तरह का कमप्लेक्स बनता है आउटर ऊर्बिटल कमप्लेक्स दूसरा होता है इनर ऊर्बिटल कमप्लेक्स पूरा लिख ले ना इसको ठीक है आउटर और अर्बिटल कॉंप्लेक्स किसे कहेंगे जब हाइब डिशन एन एस में हो प्लस एन पी में हो लेकिन एन डी भाग ले रहा है मत्तर जैसे कि अगर हम 3S 3P और 3D को पाटिसिपेट करा रहे हैं ठीक है तो उक्टाहंटल कॉंप्ले लेकिन इनर अर्बिटल कॉंप्लेक्स क्या हो जाएगा इसको कह सकते हैं यहां पर क्या है एन माइनस वन वाला है ठीक है मतलब अगर हम यहां पर ले लेते हैं 4S प्लस 4P यहां पर 3D क्या कर रहा है पाटिसिपेट कर रहा है यह उसके अंदर का और बटल है है ना मतलब यह आर्बिटल यह क्या हुआ हुआ रही है चाहता है तो इस तरह में क्या होता है देखो जो आउटर औरम अर्ड़िटल कॉंप्लेक्स जो होता है ना मिनीं होते हैं मंतलब यहां पे टीटू जी और वाग लेता payment इहां पे इजो इलेक्ट्रॊंन भरते हैं फीक है इज्याम होंगे लेवाइल होंगे ठीक, यह क्या होते हैं पाहिल होते हैं ठीक है और इनार्ट की बात करने तो यह क्या होंगे इनार्ट होंगे क्योंकि अंदर का विटल है वह थोड़ा मजबूती से बंदा हुआ है है यहां पर इलेक्ट्रोन भरने का जो क्राम होता है वह होता है आहर्य होता है यहांपि क्या होता है एक्जिया spouse रहा अपने पास अब अब हम देखते हैं क्रिस्टाल फिल्ड अबधान है थिविए सेमेस्टर में है अगर नहीं पढ़ा है तो विडियों जाकर देखिए क्रिस्टल फिल्ड त्योरी क्या होता है हम सीधा-सीधा ले लेते हैं कॉन्फिग्रेशन दीजिरो दीवन दीटू दीट्री दीफूर दीफाइब दीशिक्स दीशेवन दीएट दीणाइन और दीटेन इसको मैं एक साथ क्यों लिखाओं हूँ मैं बताओंगा आपको ठीक है देखो डीजिरो में डीएलेक्ट्रोन ही नहीं यह किसमें टूटता है टीटू जी और इजी में बार बार टीटू जी नहीं लिखूँगा बस संक्या लिख दूए यहां भी जीरो यहां भी जीरो यह क्या होगा इसमें क्रिश्टल फिल स्टेब्लाइशन अनर्जी कुछ खाली है यहां पर क्या है एक है्ना टीटू जी में कितना इलेक्ट्रोन हैं टीन हे यहां पर इजी में जीरो जीरो समझ में रहा है यह भी क्या हो जाएगा लेवाइल होगा यह यहां पर देखो टी टू जी में तो टीन इलेक्ट्रोन है यहां पर आपने पढ़ा है यहां रहा है इजी यहां है टी टू जी यहां है यहां जैसे इलेक्ट्रोन आता है तो यहां से एक्स्ट्रा इस्टेबलिटी निकलती है एक्स्ट्रा इस्टेबलिटी निकलती है जब तीन इलेक्ट्रोन यहां भार गया है तो यहां पर क्या हुआ इस्टेबलिटी जादा हो गई यह क्या हुआ हो जाए गा मतलब यह हो जाएगा कि देखो एक छाट रात तो भी क। Oprah घुचलित फुछ जाएगा लेकिन जोसे तीन बढ़ गया यहां पर खाली नहीं यह क्या हो जाएगा इनर्ट हो जाएगा समझ में आ रहा है। एक फूर की बात करें तो यह दो तरीके से हो सकता है एक तो लोड स्पिन और एक होगा हाइश्पिन हो से में क्या होगा एक ते टी टू जी है और यह क्या है , चैसे हम प्लेंहें यह संप्रकान होगा है एक तुर में होगा jewel चाहिए प्लेंगा प्रेंत को बड़ा बनातिया होगा कि को भी लिखना है ठीक है तो हाइस पीनुनبلा क्या होगा है कि कहां जा रहा है लुगर में ज़्यादा श्टेबल हो है मतलब क्या होगा है हुआ है यह देखो इलेक्ट्रो नीचे जा रहा है स्टेबिटी मतलब इस्टेबलाजेशन निकल रही है तो यह चीज नहीं समझ में आएगा मैं आपको बार बार बोल गाँ हूँ इसलिए क्रिस्टल फिल्ड इस्टेबलाजिशन नर्जी वह बढ़ते हैं ठीक है कैसे यहां पर ग्र इस्पिन में क्या होगा इस्पिन हाई होना चीए मतलब सब सिंगल सिंगल होना चीए एलक्ट्रोन कहा जा रहा है एक इलक्ट्रोन यहां जा रहा है मतलब यहां से एनर्जी एफ जॉब हो गई अग स्च्याभंगी जो एरज निकला था होबी ले लीआ Yuu इस्टेबल हो यहां अगर हम हाय इस्पिन देखे यह क्या होगा इंडेम Finance हूगा ऑग यहां कि अगर हम सिंगल सिंगल बहुत है तो पिरिंग कराते हैं तो इधर फोदूट यह हो गया लोई स्पिन यह होगया क्या हाइइ सब्सक्राइब कि और विटल है मानके चलो गोल गोल कौन चार्फोन बनाते रहे हैं यह जी और यह है टी टूजी तो हाइस्पिन में क्या होगा लेवाइल होगा क्योंकि इसमें इसका अगर हम टोटल से निकालेंगे तो क्या आएगा कि अब इसका एक्स्टाइब क्या आएगा है कुछ तो आएगा ठीक है कुछ तो आएगा उसी टाइप से दिश्च का आप बना के देखो यह आपके लिए काम है यह इप्रहलो क्योंकि होगा रहें है और है ये एच स्टीश मतलब हाइश-पिन यह क्या होगा लेवाई कि अध इताता ख्लिया है अब हम देख लेते हैं डी एट डी नाइन डी टेन चाहें इसका लोई स्पिन लेलो लोग तो सेबन इलेक्ट्रोन करें लोगे तो एक इलेक्ट्रोन यहां के पेर कर लेगा एक इलेक्ट्रोन तो ठीक है तो जहां भी EG में इलेक्ट्रोन होगा ठीक है क्या होगा EG में इलेक्ट्रोन होने के कारण ये क्या हो जाता है लेवाईल हो जाता है ठीक है ये क्या हो जाएगा लेवाईल हो जाता है ये जितने भी सारे के सारे कॉन्फिगरेसन है वो क्या होंगे लेवाइल होंगे बस इनर्ट कोन हो रहा है देखो दी थी इनर्ट हो रहा है दी-फोर दी-फाइब दी-फाइब दी-शिक्स का लो-इस्पिन इनर्ट आ रहा है चुकिछ बाकि सबके सब क्या है लेवाइल है समझ में आ रहा है इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं एस ब्लॉक एस ब्लॉक कायन की यह समझ में आ गया ना इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है नहीं समझ में नोट्स भी पढ़ना वीडियो भी देखना और प्रहाई चालू का रोजी क्योंकि अब जो है एक जाम से एक दिन प पढ़ना पढएगह सरुष से एस ब्लॉक के एलिम्ट्स की मेटल कैसे जिसका सइच छोटा होगा को साइच छोटा होगा cum oxygen plus बनाता है मैंगनीशिम टुपलस बेरिलियम दोनों हो है कि इसका साइज चोटा होगा मतलब क्या बनाएंगे इनको छोड़के बाकी सारे के सारे क्या होंगे लेवाइल होंगे इनको छोड़के बाकी सारे के सारे क्या होंगे लेवाइल होंगे M coff थर्श गजड़ाइन बनाते हैं बलग वाले कि रोते हैं यह क्या होते हैं सारे के सारे लेभाइल होते हैं और चुकि हमने अगरर की बात करें daha Bruce Leg सेगमेंट की तो हम ले लेते हैं और यहां पर इतना ज्यादा होता है कि यह क्या होते हैं मतलब इनका जो इसका जो क्या होतीं लिगेंड क्या होता है इसका इसका साइज सीरिस ते भी छोटा हो जाता है इस वज़े सीरीज में क्या बनता है बनता है अब मतलब क्या होगा है होगा यहां अगर करेगा भी तो काफी टाइम लगाएगा ठीक है काफी टाइम लगाएगा को समझ में आ रहा है जी कि हट बना कि पढ़ने स्कॉइब फायदा नहीं देरे देरे से पढ़ते जाओ 3D स्रीज हमने देखा है 3D स्रीज जो अभी हम चाट बना के देख रहे थे उसमें क्या था D0, D1, D2, D3 क्या था इनर्ट था यह क्या थे लेवाइल थे बाकि सारे के सारे हाई स्पिन क्या थे D4, D5, D6, D7, D8, D9, D10 यह हम कब बात कर लेते हैं हाई स्पिन की यह क्या होंगे लेवाइल होंगे और यहां से लेके यहां तक D6 तक अगर लोई स्पिन की बात करें तो वह क्या होगा इनर्ट होगा ठीक है यहां यहां पर आके जोड़ता है चार्ज M3 प्लस आयन और M2 प्लस आयन के कंप्लेक्स में क्या डिफरेंस है बहले ही हम क्या माल लेते हैं तो यह मोडर्डली लेवाइल होते हैं यह ज्यादा लेवाइल होते हैं ठीक है एम थ्री प्लस क्या होता है प्लस क्या होता है यह यह इनर्ट नेस को दिखाता है और एक चीज ज्ट टेलर डिस्ट्वर्षन आप में पुड़ा होगा यह जेनरली डिन रक्रेशन में आता है ठीक है डिनरान के बागर के बारे प्ढ़ा होगा जान टेलर डिस्ट्वर्षन नहीं पढ़ा है तो विडियो बना गवा जाका देखो बिना पढ़े आ जाते हो आना तो है ही पढ़ना तो है ही जानकारी रखना चाहिए अब जोन टेलर डिस्टोर्शन मालूमें नहीं है तुमको आ गया हो यहां पर लेवाइलनेस पढ़ने यहां बड़ा विक्कत नहीं हो जाएगा यहां डिनाइन कॉन्फिग्रेशन जो होता ह छाइस में जोन टेलर डिस्टोर्शन पाताया है मतले बिकृति उसका संषे संभेशन होगा होगा उस में अगता लेगा जाएगा पुस भन्प फकरीशन ऑग्प ह हो फोना चाहिए यहां पर होता है और यको पर इकता है होता है मतलब थोड़ा से बिरिणा हुआ जिसका थोबडा थोड़ा विगड़ा हुआ हुआ है समझ में आ रहा है तो यहाँ नियुक को में बतारा हूं कि दीना इन्ट कर सन्हाइं हां यहां कि हां पर जोन टेलर क पाया जाता है जहां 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 भी mist Seiten ऑट क्या होगा हाइस होगा एक्षन करने वाला कॉम्प्लेक्स होगा तो समझ में आ गया है अब आपको समझ में यह नहीं आया मैं इसके बारे में में कुछ नहीं नहीं कह सकता अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को फिर से शुरू कीज़े देखिए और कुछ दिनों में इसका नोट्स आ जाएगा मैं तुरान नोट्स इसलिए प्रभाइड नहीं कर रहा हूं कि कि मैं चाहता हूं कि आप लोग खुद से नूट बनाओं ठीक है यह नहीं कि भाई सर बना के दिया पका पकाया हम खाली है मज़े से कोई काम ना धाम है ना फुकट का दाम तो चैनल ने बनने लिए बहुत बहुत दन्यवाज आप सब का दिन सुभू